नमस्कार दोस्तों, आज के Video में हम चर्चा करेंगे केरल के बारे में। अक्सर मैं जब LIVE चर्चा करता हूं और हमारा LIVE शो चलता है तो अक्सर आप लोग डिमांड करते रहते हैं कि मुझे केरल के विषय में कोई Video बनाना चाहिए, केरल की राजनीति में क्या चल रहा है इस पर चर्चा करनी चाहिए। लेकिन केरल में इतना कुछ हो नहीं रहा था कि जिस पर चर्चा की जाए। लेकिन अब इतना बड़ा घटनाक्रम अचानक हो गया है कि उस पर चर्चा किए बिना हम रह भी नहीं सकते। देखिए, राहुल गांधी वायनाड से सांसद हैं और वायनाड केरल लोकसभा का केरल की लोकसभा सीट है, केरल का एक हिस्सा है। और राहुल गांधी का इंटरेस्ट केरल में कितना ज़्यादा है इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब हाल ही में विधानसभा चुनाव हुए थे केरल के, मई में जिनके नतीजे आए थे, तो उनमें राहुल गांधी ने बड़ा बढ़ चढ़कर चुनाव प्रचार किया था पार्टी के लिए और राहुल गांधी के नेतृत्व में ही वहाँ का चुनाव लड़ा गया था। इसके बावजूद भी वहाँ का जो वाम मोर्चा था, एल डी एफ की जो वहाँ पर सरकार थी, उस पर कोई आंच नहीं आई और यू डी एफ जो कि कांग्रेस के नेतृत्व वाला गठबंधन था और जिसमें कुछ छोटे मोटे दल थे, मुस्लिम लीग वगैरह, ये सब लोग जीतने की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन उन्हें जीत हासिल नहीं हुई और हार का सामना करना पड़ा। अब हुआ यह है कि राहुल गांधी ने ये कहा वहाँ की पार्टी से कि भाई यहाँ पर संगठन को मजबूत कीजिए अब आप, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव होंगे, राहुल गांधी का खुद का चुनाव होगा, तो वो चाहते हैं कि केरल में जहां उनकी पोजीशन अच्छी खासी है पार्टी की, तो वो चाहते हैं कि वहां पर पार्टी बढ़िया बने, उसका संगठनात्मक ढांचा मजबूत हो। और जो वहां के प्रदेश अध्यक्ष हैं के सुधाकरन, उन्होंने इसकी पूरी जिम्मेदारी उन्हें सौंप दी। अब सुधाकरन ने हाल ही में चौदह जिला अध्यक्षों की नियुक्ति की है वहां पर, और इसे लेकर बड़ा बवाल मचा हुआ है। इसे लेकर बवाल इस कदर मचा हुआ है कि बस पूछिए मत। आ, जो नॉर्थ इंडिया की राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं उन्हें इसका पता भी नहीं चला, लेकिन साउथ में आप जाइए तो साउथ में ये इस समय चर्चा का केंद्र है कि आखिरकार केरल कांग्रेस में हो क्या रहा है। दरअसल हो ये रहा है, आप सब जो लोग जानते हैं कि कांग्रेस में पहले दो गुट थे केरल में। एक गुट तो था ओमन चांडी का, जो कि पार्टी के पूर्व सेक्रेटरी रह चुके हैं और यहाँ के सी एम भी रहे हैं केरल के, और दूसरा गुट है रमेश चेन्नीथला का। रमेश चेन्नीथला बड़े नेता हैं और रमेश चेन्नीथला इतने पुराने नेता हैं कि राजीव गांधी के समय से पार्टी से जुड़े रहे हैं और प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं केरल के। तो ये दो गुट हुआ करते थे। अब जो पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं K C Venugopal, राज्यसभा के सांसद भी हैं और राहुल गांधी के बहुत करीबी हैं। राहुल गांधी को वायनाड से चुनाव लड़वाने में K C Venugopal की बड़ी भूमिका थी और इसलिए केरल के मामलों में जो भी बात होती है वो K C Venugopal के जरिए ही होती है। और K C Venugopal ने ही वहां पर कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनवाया था के सुधाकरन को।
और वहाँ पर जो इस समय कांग्रेस लेजिस्लेटिव पार्टी है, यानी कि जो विधानमंडल दल का जो नेता है, लीडर, उनके V D V D Satheesan, उनकी और सुधाकरन की ट्यूनिंग बढ़ रहा बढ़िया चल रही है और इन दोनों ने मिलकर चौदह जिला अध्यक्षों का ऐलान कर दिया और उसी को लेकर पार्टी में भयंकर विरोध हो रहा है। ओमन चांडी और रमेश चेन्नीथला, इन दोनों दिग्गज नेताओं का कहना है कि हमारी इसमें राय नहीं ली गई और बिना किसी पूर्व जानकारी के, बिना कोई फीडबैक लिए इन सब जिलाध्यक्षों का ऐलान कर दिया गया। इसमें कुछ लोगों का कहना है कि ये नई और पीढ़ी नई और पुरानी पीढ़ी का टकराव हो रहा है, लेकिन इसमें क्या है कि जो यू डी एफ है, जो यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, जो कांग्रेस के नेतृत्व वाला है और ओमन चांडी सरकार, ओ सॉरी जो P Vijayan सरकार है, उसके खिलाफ जो अभियान लगातार चलाए हुए है, उसकी लड़ाई थोड़ी कमज़ोर जरूर इससे पड़ रही है। इस बारे में मैंने बयान पढ़ा था, जो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग है उसके नेताओं का एक बयान पढ़ा, जो इस समय गठबंधन का हिस्सा है, यू डी एफ का हिस्सा है केरल में। उन्होंने ये कहा था कि देखिए, वैसे तो ये पार्टी का, कांग्रेस का अंदरूनी मामला है, लेकिन अगर वो अपना ये मामला जल्दी निपटा लेंगे तो बेटर होगा, क्योंकि कोविड को लेकर आप सब लोग जानते हैं कि केरल की स्थिति कितनी ख़राब है और कांग्रेस और यू डी एफ के दल जितने भी हैं वो सब लोग चाहते हैं कि इसको लेकर P Vijayan सरकार पर हमला बोला जाए। इन सब चीज़ों को लेकर माहौल वहाँ पर गर्म हो रहा है। दूसरी ओर जो आर एस पी एक छोटी सी पार्टी है वहाँ की लोकल, उसके नेता हैं शिब्बू बेबी जॉन, उनका एक बयान पढ़ा था मैंने। उनका कहना है कि कांग्रेस में तो अपने ही लोग पार्टी का जहाज डुबोने में लगे हुए हैं, BJP भी इसमें मौका तलाश रही है। BJP को लग रहा है कि लगभग तीन चार नेताओं को पार्टी से निकाला गया है, जैसे कि एक पार्टी के पूर्व एम एल ए हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है, और कांग्रेस प्रदेश कमेटी के एक पूर्व महासचिव, उनको पार्टी से निकाला गया। इसके अलावा एक पूरे पुराने जिला अध्यक्ष ने इस्तीफा दे दिया नाराज होकर, और एक और शख्स हैं, एक पूर्व सचिव हैं, उन्होंने पार्टी छोड़ दी, उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया था। तो इन सब लोगों ने ये कहा था कि ये जो जिला अध्यक्षों की नियुक्ति हुई है ये सही नहीं है, सही तरीके से इस पर ग्राउंड वर्क नहीं किया गया और इसी वजह से पार्टी की हालत यहाँ पर ख़राब हो रही है। दूसरी ओर BJP इसमें मौका तलाश रही है। आप सब लोग जानते हैं कि BJP के पास वहाँ कैडर नहीं है, कार्यकर्ताओं की कमी है, और BJP इस बार वहाँ एक भी सीट नहीं जीत पाई थी विधानसभा चुनाव में, जबकि उन्होंने ई श्रीधरन जैसे व्यक्ति पर दांव लगाया था, मेट्रोमैन पर, लेकिन उसके बावजूद भी कोई फ़ायदा उसको हुआ नहीं। तो पार्टी सोच रही है कि वहाँ पर अगर कुछ नेता दूसरी पार्टियों के आते हैं तो इससे पार्टी का स्तर थोड़ा सा बढ़ेगा और पार्टी की एक वजूद वहाँ पर बनेगी कि देखिए दूसरे दलों के नेता अब BJP में आ रहे हैं, तो पाँच साल बाद होने वाले दो हज़ार छब्बीस में जो शायद चुनाव होंगे उसमें शायद कुछ माहौल बन सके। मैं केरल BJP के महासचिव हैं M T Ramesh, उनका बयान पढ़ रहा था।
और उनका कहना है कि कुछ कांग्रेस कार्यकर्ता नेता BJP ज्वाइन करने वाले हैं और पार्टी का पतन हो रहा है। ठीक कांग्रेस की स्थिति जैसे दूसरे राज्यों में है, पंजाब में हो रहा है, राजस्थान में हो रहा है, मध्य प्रदेश में हुआ, वही स्थिति यहाँ पर हो रही है। इस बारे में जो पार्टी हाईकमान है वो चुप है। राहुल गांधी, सोनिया गांधी, इन सब लोगों ने सुधाकरन को दिल्ली बुलाया था, उनसे बातचीत हुई, उनसे जिला अध्यक्षों की नियुक्ति के लेकर बात हुई। तो राहुल गांधी ने कहा ठीक है भाई, आप पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, आपको पार्टी वहाँ पर चलानी है तो आप जिस तरीके से चाहें उचित है, आप इसको कर सकते हैं। इसके अलावा जो कांग्रेस के ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के महासचिव हैं तारिक अनवर, उन्हें केरल का प्रभारी बनाया गया है। तारिक अनवर के मार्फत राहुल गांधी वहाँ की सारी एक्टिविटीज़ देखते हैं और बाकी सारी गतिविधियाँ जो है वो K C Venugopal उन्हें बताते रहते हैं। तो फिलहाल स्थिति ये है कि वहाँ पर नए और पुराने नेतृत्व की लड़ाई है। और सुधाकरन जब दिल्ली से लौटकर केरल पहुँचे तो उन्होंने ये कहा भी, उन्होंने कहा कि देखिए जो पुराने शीर्ष नेता हैं उन सभी का हम सम्मान करते हैं, लेकिन अब पार्टी में स्थिति ये बन रही है कि पार्टी को आगे बढ़ाना है और जो भी जिला अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं कम से कम उन्हें छः महीने का समय तो दिया जाना चाहिए जिससे वे अपने आप को प्रूव कर सकें। उन्हें इतनी जल्दी रिजेक्ट करने का कोई मतलब नहीं है। और सुधाकरन ने यह भी बयान दिया कि हम लोगों ने जब ये जिला अध्यक्षों की सूची बनाई थी तो इसमें हमने ओमन चांडी और रमेश चेन्नीथला जैसे शीर्ष नेताओं से हमने बातचीत की थी। हालांकि इस बात को लेकर ओमन चांडी की राय कुछ और है। ओमन चांडी ने कहा कि मेरे पास सुधाकरन सिर्फ एक बार आए थे चौदह अगस्त को, उसके बाद दोबारा नहीं आए और उस दिन भी बातचीत अधूरी रही थी और फिर अचानक ही सुधाकरन ने जिला अध्यक्षों का ऐलान कर दिया। इस बारे में जो इनके समर्थक हैं, जैसे कि रमेश चेन्नीथला के कट्टर समर्थक हैं जोसेफ वजाकन, उनका बयान मैं एक पढ़ रहा था। उनका एक बयान आया, उन्होंने कहा कि केंद्रीय नेतृत्व ने ये जानबूझकर ऐसा किया है, ओमन चांडी और रमेश चेन्नीथला जैसे पुराने दिग्गजों को आप पार्टी में साइडलाइन कर रहे हैं, इसका केरल कांग्रेस को नुकसान होगा। और उन्होंने डिमांड की कि इसमें केंद्रीय नेतृत्व को एक्टिव भूमिका निभानी चाहिए। अलबत्ता ये जरूर हुआ है कि इस ताज़ा प्रकरण से कांग्रेस में जो रमेश चेन्नीथला और ओमन चांडी दो अलग धड़े हुए करते थे, वो दोनों एक हो गए हैं। अभी ऐसा लग रहा था कि चार पांच धड़े पार्टी में वहाँ बन गए हैं, लेकिन ये भी एक बड़ा फैक्टर है कि रमेश चेन्नीथला और ओमन चांडी जो एक दूसरे की शक्ल देखना बर्दाश्त नहीं करते थे, इस मामले को लेकर एक हो गए हैं और दोनों की राय एक हो गई है। दूसरी ओर कांग्रेस के एक बड़े दिग्गज नेता ने भी अभी हाल ही में पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है और ये दिग्गज नेता हैं कांग्रेस के पूर्व एम एल ए और ये जिला अध्यक्ष भी रहे हैं वहाँ इनके पलक्कड़ जिले के, ए वी गोपीनाथ। इन्होंने अभी हाल ही में इस्तीफा दिया है, दो तीन दिन पहले की ही बात है, प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। और उन्होंने ये आरोप लगाया है, बल्कि आरोप नहीं लगाया, अपनी बात कहते हुए उन्होंने कहा है कि कुछ लोगों को लग रहा है कि मेरी वजह से पार्टी की ग्रोथ प्रदेश में रुक रही है, तो इसी वजह से मैं अपना पचास साल पुराना पार्टी के साथ नाता तोड़ रहा हूँ, मैं बाधा नहीं बनना चाहता। और बताया जाता है कि जब चुनाव हो रहे थे विधानसभा के केरल में, तो उस समय इनके साथ गोपीनाथ को ये वादा किया गया था कि आपको जिला अध्यक्ष बनाया जाएगा पलक्कड़ का, लेकिन जिला अध्यक्ष किसी और को बना दिया गया। तो इसी से नाराज़ होकर इन्होंने पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है। वैसे इसमें पूरी स्थिति ये भी है दोस्तों कि कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि ए वी गोपीनाथ जैसे बड़े नेता हैं, सीनियर नेता हैं, शायद वो CPM में चले जाएंगे, लेकिन अभी गोपीनाथ ने ऐसी कोई बात नहीं कही है कि वो CPM में जा रहे हैं, क्योंकि CPM के CPM सत्ताधारी पार्टी है, उसमें अगर कोई भी आएगा तो जो पुराने दिग्गज नेता हैं या CPM के बड़े नेता हैं वो सब भी उसका निश्चित रूप से विरोध करेंगे। और एक बयान तो मैंने देखा भी है, CPM के बड़े नेता हैं वहाँ के ए के बालन, और वहाँ मंत्री भी रहे हैं सरकार में विजयन की, उनका कहना है कि पार्टी में आने वालों को ऐसी आसानी से नहीं आने दिया जाएगा और इस पर सब लोगों के बीच में चर्चा होगी कि किसी को शामिल किया जाए या नहीं किया जाए। और पिछले दिनों जो है गोपीनाथ चीफ मिनिस्टर की तारीफ़ करते हुए नज़र आए थे, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने आपने चीफ मिनिस्टर की तारीफ़ कर दी है तो आपको पार्टी में तुरंत शामिल कर लिया जाएगा। तो फिलहाल स्थिति मुझे दोस्तों ये लग रही है कि कांग्रेस में हालत ख़राब हो गई है। वहाँ पर पंजाब वाला मामला अभी सुलझा नहीं है कि उससे ज़्यादा खतरनाक हालत केरल में हो रही है, और केरल में खतरनाक हालत होने का सबसे बड़ा नुकसान राहुल गांधी को होगा, क्योंकि राहुल गांधी केरल के सांसद हैं, वहाँ की वायनाड सीट से सांसद हैं। K C Venugopal जो पार्टी के महासचिव हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, राहुल गांधी के क्लोज फ्रेंड हैं, उनकी प्रतिष्ठा पर भी सवाल खड़ा हो रहा है कि देखिए उनके नेतृत्व में जो वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो किस तरीके से रायता फैला रहे हैं। तो मुझे लगता है कि राहुल गांधी को इसमें अलर्ट होने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर केरल में कांग्रेस में इसी तरह से असंतोष रहा तो दो साल बाद होने वाले लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी की हालत भी वहाँ पर ख़राब हो सकती है। मेरा मन था कि केरल के बारे में चर्चा की जाए। केरल को लेकर आप सब लोग की बहुत डिमांड थी कि कोई Video मैं बनाऊं, और आज था भी उसमें चर्चा करने लायक काफ़ी मसे मटेरियल इकट्ठा हो गया था। आशा करता हूं कि आपको ये Video अच्छा लगा होगा। अगर ये Video आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इस Video को लाइक करें। अगर आप केरल से हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने बारे में डिटेल दें, और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो please do subscribe my channel. और अगर आप लाइव जुड़ना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि मैं लाइव आऊँ और आपको तुरंत पता लग जाए। कुछ लोग मुझसे व्हाट्सएप के थ्रू जुड़ना चाहते हैं, उनसे मेरा निवेदन है कि मेरी मेंबरशिप ले सकते हैं। इसके माध्यम से आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। देखते रहिए harsh की बात LIVE. नमस्कार।
अगर आपको हमारी Video पसंद आई तो Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।